राजस्तान सिक्षक संग एकिकरत के आवाहन पर शहीद स्मारक जैपुर में गुजवार से शुरू हुआ धर्ना प्रदर्शन सिक्षक राज्यसरकार से तबादलों पर बैन हटाने की मांग कर रहे हैं दरसल सिक्षवंतरी बीडी कल्ला ने हाल ही में थर्ड ग्रेड सिक्षकों के तबादले से बैन नहीं हटाने के संकेत दिये थे इस सिक्षक नाराज हो गए सिक्षक संग एकिकरत के प्रदेश प्रवक्ता डॉक्टर रंजी इना ने कहा इस बार सिक्षक आरपार के मूद में है जिसे सरकार को समझना चाहिए तृत्य श्रेनी ट्रांसफर की खबर ट्विटर पर भी खुब वाइरल हो रही है लेकिन सरकार तबादले नहीं कर रही है जबकि राजनीती अपरोच वालों को पिछले दर्वाजों से तबादले करवाय जा रहे है बतादे सिक्षकों के महा अंदोलन ने गती पकड़ते हुए सिक्षक सुनील महला सूरजभान और ब्रजलता आमरण अंशन पर बैठ गए अध्यापक सुनील महला सूरजभान वे अध्यापिका ब्रजलता ने अपनी पीड़ा को आंदोलन में रखते हुए कहा की कई बार धरने प्रदर्शन के बावजूद भी ट्रांसफर नहीं हुए आताया हमारे पास केवल एक ही विकल्प है आमरण अंशन जब तक त्रत्य श्रेनी अध्यापकों के ट्रांसफर नहीं हो जाते आमरण अंशन चलता रहेगा महांदोलन में सुभह से लेकर शाम तक सिक्षक नेताओं के भाशन होते रहे और प्रदेश भर से भारी संख्या में पहुंचे सिक्षकों ने एक स्वर में कहा है कि दो लाग से अधिक लोगों की सरकार सुन नहीं रही है जिसका सिक्षक करारा जवाब दे व्यूर रिपोर्ट पंजाब की सिक्षक